प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमेरिका के राश्रपती जो बाइडन के बीच वर्चुल मीटिंग होनी है पिछले महिने ही क्वार्ट लेटर्स की मीटिंग के दौरान दोनों नेताओं के बीच मुलाकात हो चुकी है ये बैठक 2 प्लस 2 मिनिस्ट्रियल डालोग से पहले होनी है विरेश मंत्री ने कहा है कि दौनों नेताओं के बीच मुलाकात वी पक्षिय साचेदारी को मस्बूत करेगा ये मुलाकात दोनों देशों के बीच लगातार, हाई लेवल, इंगेज्मेंट के रास्ते खोलेगा दोनों नेता साउथ एश्या के हालिया घटना क्रम और साजा हितों से जुड़े वैश्विक घटना क्रमों पर बातचीत करेंगे वाइट हाउस के मताबिक मोदी के साथ मुलाकात के दोरान, जो बाइडन, रूस, यूकरिन, युद्ध का मुद्ध भी उठाएंगे वाइट हाउस ने कहा है कि मोदी के सामने रूस के इस भयावह युद्ध के नतीजों पर चर्चा होगी इसके अलावा इस युद्ध के चलते ग्लोबल फूट सप्लाई पर पढ़ने वाले असर पर भी बातचीत होगी रूस और यूकरिन के युद्ध के बीच भारत के स्टैन को लेकर अमेरिका पहले भी एतराज जाहिर कर चुका है अमेरिका चाहता है कि रूस के साथ भारत अपने रिष्टों को सिमित रखे भारत ने अभी भी रूस से तेल का आयाद चारी रखा है और अमेरिका को ये अखर रहा है वो चेतावनी दे चुका है कि अगर भारत लगातार इस रिष्टे को जारी रखता है तो उसे कीमत चुकानी बढ़ सकती है साथ ही अमेरिका भारत के सामने प्रस्ताव रख चुका है कि वो उसे हतियार देगा शर्थ भी रखी है कि रूस से मिलने वाले हथियारोपन निर्भरता कम करनी होगी रक्षा मंत्री राजना सिंग और विदेश मंत्री S. जैशंकर 2 प्लस 2 वारता के लिए अमेरिका पहुँच चुके हैं अमेरिकी रक्षा मंत्री Lloyd Austin पेंटागन में राजनात का स्वागत करेंगे इसके बाद दोनों देशों के नेता बादचीत में शामिल होंगे दोनों के बीच डिफेंस पार्टनर्शिप को मजबूत करने और बढ़ाने पर चर्चा होगी वारता में Lloyd Austin के अलावा अमेरिका के विदेश मंत्री आंटनी प्लिकेंश शामिल होंगे इस वारता में वेपक्षे संबंधो को मजबूत करने और को आपरेशन बढ़ाने पर चर्चा होगी यूकरिन का मुद्दा भी अहम होगा स्ट्राटेजिक पार्टनर्शिप, एजुकेशन को आपरेशन, टेकनोलोजी, सप्लाई चेन, डिफेंस पार्टनर्शिप पर भी बातचीत के मुद्दे होंगे वीडियो डिस्क अमरुजाला.ड़ कॉम अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें